हलो फ्रेंट्स आज हम फोटोशॉप CS5 में स्लाइस टूल सीखेंगे स्लाइस टूल के लिए हमें सबसे पहले पेज लेना रहेगा ब्लैंक पेज तो आप यहाँ देख सकते हो आपको ब्लैंक स्क्रीन दिख रही है यहाँ पेज नहीं दिया है तो पेज लेने के लिए फाğin पेज को नेम देंगे माई प्रॉजेक्ट हिए पेज की स्टाइल जैसे हम यहां से से सलेक्ट करते है वेब और उसकी सबसेलाइक करते हैं हम create layer करेंगे, blank layer नया लेने के लिए अभी हम rectangle selection लेंगे rectangle selection लीजिए और draw करिए आप देख सकते हो, यहाँ पर rectangle selection हो गया अभी feather में आपको जितना feather sad करना है, आप sad कर सकते हो जैसे हम यहाँ पर five feather दे रहे हैं अभी हम window में जाएंगे और styles पर click करेंगे अभी हम next जो भी style पर click करेंगे automatically हमने जो selection area दिया था उसमें आ जाएगा आपको जो भी area select करना है और style select करना है आप select कर सकते हो Ctrl D देखे keyboard में से selection हटा सकते हो अभी हम T tool लेके यहाँ पर text लिखेंगे जैसे हम यहाँ पर लिख रहे हैं about us अगर आपको text का color change करना है तो select करिये आपको यहाँ पर color plate दी हुई है आपको जो भी color select करना है select करके O.K दीज़े आप देख सकते हो यहाँ पर color apply हो गया है arrow tool लेजिए आप देख सकते हो उसको move करके अगर आपको select करना है तो Ctrl T करके आप उसके size directly भी change कर सकते हो जैसे हमने यहाँ पर change की, enter दोगे, selection हाट जाएगा उसके बाद है slice tool, slice tool से हम यहाँ पर slice create कर सकते हैं आप देख सकते हो, यहाँ पर slice create हो रहा है Select slice tool है, next option Select slice tool से हम जो slice किये हैं, वो select कर सकते हैं आप देख सकते हो, selection हो रहा है, अगर extra selection हुआ है तो हम delete भी कर सकते हैं keyboard में से सीधा delete प्रेस करके, और अगर आपको size change करने हैं तो आप size भी change कर सकते हो, आप देख सकते हो, यहाँ पर size change हुई है यह हो गया, अभी हम slice tool सेलेक्ट करके right click करेंगे और यहाँ पर edit options में जाएंगे, आप यहाँ देख सकते हो, detail दिवे हैं, हम URL यानी uniform resource locator पर आपको जो link देनी, आप link दे सकते हो, हम यहाँ पर link दे रहे हैं यहाँ पर आपको जो भी link attach करना है, आप उसका link का पूरा address लिख सकते हो, जैसे हमने लिखी link, और target में हम keyboard में से underscore प्रेस करके blank लेंगे, और यहाँ पर जो भी message आपको type करना है, message type कर सकते हो, आपको जो भी message type करोगे, आपको result में दिखाएगा then after, links ok दीजिए, आप देख सकते हो, यहाँ पर prepare हो गया है, अभी हम file पर click करके save for web पर click करेंगे और यहाँ से save पर click करेंगे, यहाँ पर आपके project को जो भी नाम देना है, source select करके नाम दीजिए, और आपको एक बार धिहां में रखनी है, यहाँ पर HTML and images वाला format set होना चाहिए, ओके दीजिए, अभी हमारी file को minimize करेंगे, हमने जो file create की है, हमें देख नहीं है, minimize करेंगे, desktop पर आपको file दिख रही है, डबल क्लिक करके आप उसको open करेंगे, आप देख सकते हो, file open हो गई, उसके उपर आपने जो text डाली थी links वो भी दिख रही है, thank you.